Hey guys, welcome to my channel Somya tarot card reading. और इस टाइम की जो रीडिंग है आ, वो देखेंगे क्या है। सो डियर गाइस, आज जो मैं रीडिंग करने जा रही हूँ बेसिकली इस चीज़ को देखेंगे आज कि क्या आ, जो आपके पार्टनर है अगर वो थर्ड पार्टी में है, थर्ड पर्सन में है, ठीक है, और आपका रिलेशन, आपका रिश्ता थर्ड पर्सन की वजह से अगर डिस्टर्ब है और थर्ड पार्टी की वजह से अगर आपका रिश्ते में प्रॉब्लम्स है, तो क्या THIRDPARTYCurrentFeeling थर्ड पर्सन आप दोनों के बीच से, आप दोनों के रिलेशन से जाएगा, या फिर आपका जो रिश्ता है मतलब बच पाएगा कि नहीं बच पाएगा, या थर्ड पर्सन जो है वो आपके रिश्ते को ख़राब करवा के ही छोड़ेगा। तो यहाँ पर जो एनर्जीज़ है आज उसी चीज़ को देखेंगे डियर गाइस। सो uh, सबसे पहले तो मैं आपसे यही कहना चाहती हूँ कि ये एक जनरल रीडिंग है, ठीक है, और टाइमलेस है, मैं टाइमलेस बना रही हूँ। तो सडनली अगर मान लीजिए आपके सामने मेरी tarot card reading आ जाती है, ठीक है, तो समझ लीजिए आपके लिए है मेरी tarot card reading. इसमें जो एनर्जीज़ है आपके पार्टनर की एनर्जीज़ है और कुछ मैसेजेस हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट जो शायद आपके लिए बहुत ज़रूरी है, इसीलिए मेरी tarot card reading आप तक आई है। तो देख लेते हैं कि क्या आपका रिश्ता, आपका रिलेशन बच पाएगा या थर्ड पार्टी की वजह से आपका रिलेशन अगर आज डिस्टर्ब है तो क्या फ्यूचर में आप दोनों साथ होगे, क्या आप दोनों का साथ होगा, इस चीज़ को tarot card में देखेंगे। सो ये जो रीडिंग है सभी लोग देख सकते हैं, ओके। मतलब आप गर्ल है, बॉय है, मेल है, फीमेल है, किसी भी रिलेशनशिप के लिए देख सकते हैं। आपका रिलेशन कोई भी हो सकता है आपके पार्टनर के साथ, मैरिड, लव लाइफ रिलेशनशिप या फिर कोई any other type of relation हो सकता है। आ, तो मैं राशियाँ इसमें बता दूंगी, जो भी राशि मेरे कार्ड्स में आएंगी एनर्जीज़ के अकॉर्डिंग मैं उसमें आपको बता दूंगी कि क्या राशि है। एंड देख लेते हैं कि क्या आप दोनों के बीच में जो थर्ड पार्टी है जिसकी वजह से आपका रिलेशन डिस्टर्ब है तो क्या ठीक होगा। तो देखो, सबसे पहले तो मैं यहाँ पर ये चीज़ देख रही हूँ कि जो भी आपका रिलेशन है इस टाइम पर बहुत ही ज़्यादा डिस्टर्ब है। मेरे को तो यहाँ पर एनर्जीज इतनी डिस्टर्ब दिख रही है आपकी कि कहीं ना कहीं इस टाइम पर आपका अगर कोई करियर होगा ना, करियर होगा या फिर आपकी हेल्थ होगी, तो हेल्थ एंड करियर दोनों ही इस टाइम पर डिस्टर्ब हो गए होंगे आपके रिलेशन की वजह से, ऐसा मेरे को दिखाई दे रहा है। रिलेशन का इफेक्ट्स, ठीक है, आपके करियर पर, आपके हेल्थ पर भी पड़ रहा है। मतलब जो आपका रिलेशन है, चाहे आपकी मैरिड लाइफ हो, ठीक है, या फिर आपका लव लाइफ हो, लेकिन आप ये देखिए कि इतना ज़्यादा मेरे को यहाँ पर आपका रिलेशन डिस्टर्ब दिख रहा है जिसकी वजह से जो असर है ना वो आपके कामकाज पर पड़ता हुआ दिखाई दे रहा है। आपका स्वास्थ्य गड़बड़ हो गया, आपका दिमाग जो है वो ट्वेंटी फोर आवर्स में देख रही हूँ कि उन्हीं चीज़ों में लगा हुआ है। यहाँ पर जो कार्ड्स मैं देख रही हूँ ना, ये आपके है कार्ड्स, और यहाँ पर जो मैं कार्ड्स ले रही हूँ ये आपके पार्टनर के कार्ड्स ले रही हूँ, ठीक है। तो आ, जो ऊपर की एनर्जीज आ रही है, आप खुद देखिए, ओवर थिंकिंग आप इतना ज़्यादा करो, स्ट्रेस आप बहुत ज़्यादा करो। मैं यहाँ पर देख रही हूँ इंतज़ार कर रहे हो, कभी गुस्सा आती है आपको, कभी आप सोचते हो कि चलो वेट कर लेते हैं, कभी आपको अपने पार्टनर पर गुस्सा आता है, कभी प्यार आता है, कभी आप ये सोचते हो कि शायद लौट कर आ जाए, पर आप कभी-कभी ये सोचते हो कि अब आप नहीं लौट कर आएंगे। तो आपका मूड भी स्विंग हो रहा है, जिसका पूरा का पूरा असर आपके कामकाज और आपके करियर और आपके हेल्थ पर पड़ता हुआ मुझे दिखाई दे रहा है। बहुत ज़्यादा स्ट्रेस और तनाव की वजह से आप बहुत ज़्यादा मतलब लो फील कर रहे हो, है ना, ऐसा मेरे को दिख रहा है, क्योंकि साइलेंस कम्युनिकेशन है, बात ना होने की वजह से स्ट्रेस हो रहा है। अच्छा, आपकी जो पार्टनर की एनर्जीज आपके कार्ड्स की वजह से आ रही, कार्ड से जो आ रही है, वो मुझे यहाँ ये दिखाई दे रही कि उन्होंने आपको आ, एक कॉन्फिडेंस रिलेशन में रखा, आपका रिलेशन के साथ एक कॉन्फिडेंस रिलेशन था, बट सडनली एक थर्ड पर्सन आया और सब कुछ आपका जो है वो उसमें चला गया। मैं इस चीज़ को देख रही हूँ। और आपका पार्टनर तो जैसे आपको भूल ही गया, उसको तो जैसे आप याद ही नहीं है, उसने तो प्रॉपर तरीके से, मुझे ऐसा भी लग रहा है क्योंकि यहाँ पर जो स्वास्थ्य आपका जो डिस्टर्ब हो रहा है, जो हेल्थ आपकी डिस्टर्ब हो रही है, जो सारा दिन का तनाव, सारा दिन का स्ट्रेस और बहुत लो फील करना, वो सिर्फ और सिर्फ आप इसलिए करते रहते हो क्योंकि कहीं ना कहीं आपके दिल में चोट बैठी है। आपको ऐसा लग रहा है कि मतलब इतना ज़्यादा जिस इंसान के ऊपर फेथ किया, विश्वास किया, प्यार किया, उसके लिए सब कुछ किया, ठीक है, और उस इंसान ने इस तरीके से बिहेवियर किया जैसे कि मतलब कौन हूँ मैं, क्या हूँ मैं, मतलब बिल्कुल ही भूल गया। ऐसा मुझे फील हो रहा है कि आपकी ऐसी एनर्जीज पर आज भी आप वेट कर रहे हो। आज इतनी उसके बाद भी आज भी आप ये सोच रहे हो कि भाई चलो वो आ जाते हैं लौट कर तो हम उनका welcome करेंगे और बोलेंगे एक न्यू वे से स्टार्ट करेंगे। तो ये थी आपकी एनर्जीज। यस, तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा, चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर लीजिएगा। एंड यहाँ पर अब आपके पार्टनर की एनर्जीज है, देखो आपके पार्टनर की जो फर्स्ट एनर्जीज आ रही है वो यहाँ पर इस चीज़ को बता रही है कि जो थर्ड पर्सन का चुनाव उन्होंने किया है अपनी ज़िंदगी में, वो थर्ड पर्सन बहुत ज़्यादा रॉन्ग है, उनके लिए भी रॉन्ग है, क्योंकि कहीं ना कहीं उनका फाइनेंस, उनकी उनकी खुद की हेल्थ और उनका बहुत ज़्यादा स्ट्रेस हो रहा है उस थर्ड पर्सन की वजह से, उस THIRDPARTY की वजह से। वो उस थर्ड पर्सन में मेरे को बिल्कुल भी खुश हैप्पी नहीं दिखाई दे रहे। यहाँ पर मैं देख रही हूँ कि आपके पार्टनर की जो एनर्जीज आ रही है वो थर्ड पर्सन से खुद भी बाहर आना चाहते हैं। मैं यहाँ पर ये देख रही हूँ वो खुद नहीं चाहते हैं कि जो THIRDPARTY है उनकी लाइफ में रहे, क्योंकि थर्ड पर्सन से उनकी लाइफ पर असर पड़ रहा है। मैं यहाँ पर देख रही हूँ एक तो आपका साथ छूट गया, ये चीज़ उनको रियलाइज़ हो गई है। दूसरी चीज़ मैं यहाँ पर ये देख रही हूँ कि बहुत सारी चीज़ें ऐसी थी जो आ, मानसिक तनाव, स्ट्रेस जो THIRDPARTY उनको बहुत ज़्यादा दे रही है। थर्ड पर्सन के साथ आप यहाँ पर खुद देख रहे हैं कार्ड्स आया है, लड़ाई बहुत हो रही है, झगड़ा बहुत THIRDPARTY के साथ हो रहा है, इतना ज़्यादा झगड़ा उन दोनों के बीच में होता है। कहीं ना कहीं आपका पार्टनर जो है ना वो कई बार ये सोचता है कि भाई मैं क्यों गया इस THIRDPARTY में, इससे मैं बाहर आऊँ। तो नहीं चाहते हैं आप भी आज के आज की डेट में, आज की उसमें आपका पार्टनर प्रॉपर तरीके से इस थर्ड पर्सन से बाहर आना चाहता है, क्योंकि यहाँ पर मैं देख रही हूँ उसकी लाइफ में बहुत स्ट्रेस है, बहुत ज़्यादा, क्योंकि थर्ड पर्सन जो भी है बहुत ज़्यादा आर्ग्यू बहुत होती है उनके साथ, कंट्रोलिंग नेचर उनका बहुत ज़्यादा है, कंट्रोल बहुत ज़्यादा करते हैं। जो थर्ड पर्सन ये भी चाहता है कि जैसा वो चाहे तो आपका पार्टनर बिल्कुल वैसा करे।
आपका पार्टनर बिल्कुल भी आपसे ना मिले, आपका पार्टनर बिल्कुल भी आपसे बात ना करे, आपका पार्टनर बिल्कुल भी मैच्योर ना रहे, आपका पार्टनर बिल्कुल भी आपकी तरफ ध्यान ना दे, अपनी जिम्मेदारियों से मुंह मोड़ ले, ये चाहता है थर्ड पर्सन। लेकिन आपका जो हस्बैंड है, I am so sorry, आपका जो पार्टनर है, I think हो सकता है कि यहाँ पर कोई मैरिड कपल देख रहे हो, तभी मेरे मुंह से सडनली हस्बैंड निकल गया। तो हो सकता है कि आप लोगों में से जो भी लोग रीडिंग देख रहे हैं वो कोई मैरिड कपल हो सकते हैं जिनका पार्टनर थर्ड पर्सन में चला गया है, इसलिए मेरे मुंह से निकल गया। तो हस्बैंड हो सकते हैं, आप रिलेशनशिप में भी हो सकते हो, आप लव में भी हो सकते हो, आप सिंगल भी हो सकते हो, जो भी एनर्जीज़ है सबकी एनर्जीज़ मैं बता रही हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर आपका पार्टनर ओवर थिंकिंग कर रहा है, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में है, रातों में जाग रहा है, क्योंकि कहीं ना कहीं वो इस चीज़ को अब अच्छे से समझ रहा है कि उसने क्या मिस्टेक की इस थर्ड पर्सन से रिश्ता रखकर, और अब ये जो THIRDPARTY है ये प्रॉपर तरीके से आपके पार्टनर का सब कुछ जो है वो यहाँ पर मैं देख रही हूँ, सुख चैन, घर, मैच्योरिटी, एनर्जीज, काम काज सब कुछ चाहती है कि वो प्रॉपर तरीके से डिस्टर्ब हो जाए, और ऐसा हो भी रहा है आपके पार्टनर की लाइफ में। तो वो खुद ब खुद अब उनको स्ट्रेस हो रहा है, उनको लग रहा है कि उन्होंने एक अच्छा खासा लाइफ, एक अच्छी खासी आपके साथ रिश्ता, सब कुछ उन्होंने ख़त्म कर दिया, सब कुछ ख़त्म कर दिया इस थर्ड पर्सन की वजह से, आपको इग्नोर किया, आपसे बात करना बंद कर दी, आपके साथ बहस हुई, ठीक है, आपसे मूव ऑन कर लिया, यहाँ तक कि ऐसा भी मुझे लग रहा है कि आ, कोई ऐसी कार्रवाई करके आपसे रिश्ता ख़त्म भी कर दिया है, और ये भी लग रहा है कि बहुत रूड भी हो गए, लेकिन फिर भी आ, आ, जो है आपके पार्टनर थर्ड पर्सन में बने रहे। लेकिन अब जाके उनको अंडरस्टैंड कर रहे हैं, अब जाके उनको समझ आया कि घर की वैल्यू, आपकी वैल्यू, लव की वैल्यू, एक ऐसे प्यार की वैल्यू क्या है। तो अब वो यहाँ पर मेरे को खुद स्ट्रेस में दिख रहे हैं और ख़ुद आपका पार्टनर जो है वो इस थर्ड पर्सन से निकलना चाहता है, ऐसा मेरे को यहाँ पर एनर्जीज आ रही है। और यहाँ पर जो भी लोग रीडिंग इस टाइम पर देख रहे हैं, मेरे को बड़ी स्ट्रॉन्ग एनर्जीज आ रही है। अगर आपका पार्टनर इस थर्ड पर्सन में है तो डेफिनेटली उसकी आने की एनर्जीज बहुत स्ट्रॉन्ग है, ठीक है। सो यहाँ पर आपका रिलेशन जो है, मैं दोबारा से बोलना चाहूँगी, हीलिंग चाहता है, क्योंकि कहीं ना कहीं हीलिंग के एनर्जीज़ है, मतलब आपका रिलेशन हील होकर दोबारा से एक न्यू एनर्जीज़ में आएगा, ऐसा मेरे को यहाँ पर दिख रहा है। कोई न्यू बिगिनिंग इनके साथ हो सकती है, नई शुरुआत हो सकती है, और आपके बीच में जो तनाव स्ट्रेस था वो मुझे लग रहा है कि ऑटोमेटिकली ख़त्म हो गया, क्योंकि कहीं ना कहीं अब साइलेंस है, आप तो साइलेंस हैं, लेकिन उधर थर्ड पर्सन इनके ऊपर इतना कंट्रोल किया, इतना नज़र रखा, जिसकी वजह से इनकी लाइफ डिस्टर्ब हो गई। तो अब उनको लग रहा है कि ये बंदिश और ये टेंशन, ये तनाव से मैं बाहर निकलूँ, ठीक है। और आए दिन का लड़ाई झगड़ा थर्ड पर्सन से, ठीक है, इधर इधर पर फोकस कीजिएगा। तो ये सारी चीज़ों से रात रात भर सोते नहीं हैं, जागते रहते हैं। तो आप सारी चीज़ें उनको लग रहा है कि अब ये बेकार हैं, इस थर्ड पर्सन में नहीं जाना चाहिए था, सो ये गलती हो गई। तो अब वो खुद थर्ड पर्सन का रिश्ता तोड़कर मुझे आपकी तरफ उनका अट्रैक्शन मेरे को दिख रहा है, उनका आपकी तरफ मेरा मेरे को लग रहा है कि उनका बहुत झुकाव हो गया है और वो कहीं ना कहीं दोबारा से अपनी गलती मानकर आपके साथ एक नया स्टार्ट शुरू करना चाहते हैं, एक नया रिश्ता शुरू करना चाहते हैं। सो यहाँ पर मैं दो कार्ड्स और ले लेती हूँ कि क्या फ्यूचर आप दोनों का एक साथ है। सो इंस्टाग्राम पर मुझे फॉलो करें और अपॉइंटमेंट के लिए कॉल ना करें, केवल व्हाट्सएप पर ही पूछें, जितनी मर्जी बार पूछें अपॉइंटमेंट के लिए, लेकिन कॉल ना करें, प्लीज़ कॉल ना करें, अपॉइंटमेंट केवल व्हाट्सएप पर लें। देखो यहाँ पर जो एनर्जीज आ रही है वो एनर्जीज दोबारा से एक होने की आ रही है। आप यहाँ पर देख रहे हो कि कैसे एक हाथ में दूसरा हाथ है और एनर यहाँ पर हार्ट बना हुआ है, ठीक है। तो ये एनर्जीज यहाँ पर कहीं ना कहीं ऐसा आ रहा है कि जो चीज़ आप समझाना चाहते थे अपने पार्टनर को, जो उनको बोलना चाहते थे, कहीं ना कहीं वो आज खुद इस चीज़ को अंडरस्टैंड कर चुके हैं और वो आपके रिलेशन में खुद आपकी लाइफ में मैच्योरिटी के साथ एक ज़िम्मेदार, एक लविंग पार्टनर के रूप में आपकी लाइफ में आएंगे, जिससे आपकी लाइफ की जो उदासी है, जो मैंने ऊपर की कार्ड्स में देखी और आपको बताई, वो उदासी, वो स्ट्रेस चीज़ें दूर हो जाएंगी और आपका जो हेल्थ और वेल्थ या फिर जो करियर आपका डिस्टर्ब हो रहा है सिर्फ रिलेशन की वजह से, वो चमकता हुआ मेरे को यहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर जितने भी लोगों की एनर्जीज में देख इस टाइम पर मेरे को मिल रही है, तो कहीं ना कहीं अगर आपका करियर में इफेक्ट, ऐसा इफेक्ट हो रहा है कि करियर में डिस्टर्बेंस है या करियर डिस्टर्ब हो रहा है, तो कहीं ना कहीं इसी का इफेक्ट्स हो रहा है कि रिलेशन की वजह से, स्ट्रेस की वजह से सीधा इफेक्ट करियर पर पड़ रहा है। तो काफ़ी अच्छा करियर भी हो सकता है आपका, जब आपका रिलेशन ठीक हो जाएगा तो करियर में भी आपका जो है वो एक अच्छी एनर्जीज मिल रही है। तो डेफिनेटली थर्ड पर्सन का रिश्ता छोड़कर आपका पार्टनर जो है वो आपकी तरफ मेरे को आता हुआ दिखाई दे रहा है। यहाँ पर यही tarot card में मैं देख रही हूँ। सो डियर गाइज, जय श्री राधे कृष्ण कमेंट बॉक्स में लिखना बिल्कुल भी ना भूलें एंड कितना रेजोनेट किया है मुझे ज़रूर बताया करिए डेली, ताकि मैं आपको जो है वो बता सकूं। यहाँ पर मैं आपको राशि और बता देती हूँ, मैं लास्ट में बता रही हूँ राशि, लेकिन मैं आपको बता रही हूँ, तो आप ज़रा ध्यान से सुन लीजिएगा राशि को। और मैं यहाँ पर मैं वेंट्स की एनर्जीज देख रही हूँ, तो मेष एंड सिंह और धनु, और यहाँ पर कर्क, स्कॉर्पियो एंड पाइसिस, यानी कि कैंसर, वृश्चिक एंड मीन राशि and air sign. Okay, air sign पूरा है यहाँ पर, ठीक है। तो पूरा एयर साइन है, वृषभ, कन्या और Aquarius, Gemini and Libra and Capricorn. ये राशियाँ मैंने आपको और बता दी हैं यहाँ पर जो मेरे को दिखाई दे रही थी। पेंटिकल एंड पेंटिकल है, सोर्ड्स है एंड वैंड्स है एंड कप्स। ऑलमोस्ट सभी तरह की एनर्जीज हैं यहाँ पर। So dear guys, I hope से कनेक्ट की होगी। चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर लीजिएगा and take care, bye bye.